अब तक आपने लड़के द्वारा लड़की बगाने की खबर तो काफी देखी होगी लेकिन ये खबर नाबालिक लड़के को एक यूवती द्वारा बगाने की सामने आई है इसे लेकर नाबालिक लड़के की मान लगातार पुलिस प्रशाशन के दफ्तर के चक्कर लगाते हुए इस मामले में उचित कारवाई कर न्याय दिलाने की मांग कर रही है अजमेर के गंस्तानाशेतर में रहने वाली महिला का कहना है कि उसने अपने बच्चे को पिता की मोत के बावजूद मजदूरी कर भीक मांग कर बढ़ा किया लेकिन 16-17 साल के होने के बाद उसके पडोस में ही रहने वाली एक 40 वर्षी महिला द्वारा उसे अपने जाल में फसा लिया और उसे शादी का जासा दे कर प्रेशान किया रहा है और इसके कारण वह अपने घर भी नहीं आ पाया ऐसे में उन्होंने इस मामने में पुलिस से कारवाई की मांग की है लेकिन कही सुनवाई नहीं होने पर उसने अजमेर एसपी चुनारामजाट के सामने पेश होकर ग्या पंसो पाये मेरा लेर्का 17 साल की है अब उसके साथ में वो 40 साल की है मेरे परोस में रहती है वो उसी के साथ में रहता है उसी के साथ में खाता पी तक उसी के साथ में रहता है मेरे साथ में नहीं रहता है मेरे लड़का उसी का जई बोल रही है वो इसी का कोना मनती है मेरा कुना नहीं मनता है, मैं यह इनसाफ चाहिए. मेरा बच्चा चाहिए जबार हापस चाहिए. कहां जाके आगे अपने न है पुलिझकि प्षित सजाथ क कहां आंगोह ऐसे कि में इसाथ है यहीं कि ऑन्या संपराई इसाब मेरे साथ मेरे पास में रहता है इन शाप चाहिए साथ मेरे बच्चा को दुबारा मेरे को चाहती है कुई के साथ पूतma के परिवार बले उंगे है उनके माँ है भाई है भावजे अके थिल्सक्राइब कर वे शुटनि करिप ऒंगे तड हो गहर वाला था अपना बात बोल्ने सकती है साप उसका गर में देह थी जपोर सकती है अभर यह जोनी सकती है झाल झाल